हेलो दोस्तों, Daily News के परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि ये वीडियो SSC MTS का है, ये जीके का वीडियो होगा, 25 क्वेश्चन का एक वीडियो होगा। आज दूसरा वीडियो है, एक वीडियो पहले से डाला जा चुका हुआ है, अगर आप नहीं देखे होंगे तो उसे देख लेंगे। इसमें 25 क्वेश्चन रहेंगे और पूरे डिस्क्रिप्शन के साथ रहेंगे। अगर आप Mts का एग्जाम दे रहे हैं या किसी भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें जीके आता हुआ, तो ये वीडियो आपके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। 25 क्वेश्चन होगा और SSC MTS 2021 के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब न किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आज का पहला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्र ध्वज कब अपनाया गया था? अभी हमारा जो राष्ट्र ध्वज है तिरंगा है, इसे अपनाया कब गया था? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका सही जवाब बताना है। देखिए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यानी 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रध्वज को अपनाया गया था। और हमारा राष्ट्रध्वज का नाम क्या है? तो हमारे राष्ट्रध्वज का नाम है तिरंगा। तिरंगा का मतलब ट्राई कलर, इसमें तीन कलर होते हैं। सबसे ऊपर जो रहता है वह केसरिया कलर का रहता है, बीच में सफ़ेद यानी उजला कलर रहता है और सबसे लास्ट में रहता है हरा कलर, यानी तीन कलर का हमारा तिरंगा रहता है। बहुत बार इसके कलर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है कि जो केसरिया रंग है यह किस चीज़ को डिनोट करता है। तो केसरिया रंग जो है यह शक्ति को, शौर्य को, पराक्रम को, साहस को, यानी स्ट्रेंथ को दिखाता है केसरिया। उसके बाद जो हमारा बीच में सफ़ेद रंग है, यह सफ़ेद रंग शांति का, सादगी का प्रतीक है। और लास्ट में जो हरा रंग है, यह हरा रंग हमारे हरे भरे यानी हमारे उन्नत एवं संपन्न इसका प्रतीक होता है। और तिरंगा, तिरंगा के बीच में एक चक्र रहता है, इस चक्र में 24 तिलियां भी रहती है। ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका हुआ है कि कितनी तिलियां रहती हैं। एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन इससे होता है कि जो तिरंगा हमारा होता है इसके लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होता है। तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात होता है इसका दो, तीन अनुपात दो। यह सब आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था, इसके लिए मैंने बतला दिया। चलिए देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? आपके पास चार ऑप्शन दिया गया और आपको पता है करना है कि कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है। अगर आपको इंडिया का मैप याद होगा तो आप इसे आसानी से पता कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इसका आंसर क्या होगा और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी सिंधु नदी है, यह अरब सागर में गिरती है। इंडिया का अगर मैप देखेंगे तो नीचे से जैसे ऐसे है, इस साइड तो बंगाल की खाड़ी हो गई और इस साइड हो गया हमारा अरब सागर, ये नीचे हो जाता है हिंद महासागर। तो इस साइड कौन सी नदी गिरती है? तो सिंधु, जो पाकिस्तान से आती है। सिंधु नदी एक्चुअल चाइना, कुछ भाग इसका इंडिया में है और मैक्सिमम भाग इसका पाकिस्तान में है। तो यह पाकिस्तान की सबसे लंबी भी नदी है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी नदी है, लेकिन इसका कुछ भाग चाइना में भी है और इंडिया में भी है। और यह उद्गम कहाँ से होता है? तो इसका उद्गम होता है तिब्बत के मानसरोवर से। और ये कहाँ पे गिरती है? तो ये अरब सागर में गिरती है। तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन को।
आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन क्या है, तीसरे क्वेश्चन को हम देखेंगे। तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को राजीव गांधी खेल रत्न 2019 से सम्मानित किया गया था? राजीव गांधी खेल रत्न 2019 से किसे सम्मानित किया गया था? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका सही जवाब बताना। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन हुआ, तो चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या होता है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी रोहित शर्मा। रोहित शर्मा को राजीव गांधी खेल रत्न 2019 दिया हुआ था। एक्चुअल रोहित शर्मा के साथ साथ पाँच, यानी टोटल पाँच आदमी को राजीव गांधी खेल रत्न 2019 दिया गया था। किसको था? तो एक तो रोहित शर्मा जो क्रिकेटर हैं, मनिका बत्रा को, मरियप्पन को, रानी रामपाल जो हन, ए, महिला जो हॉकी होता है उसकी महिला सॉरी फुटबॉल की कैप्टन है, विनेश फोगट, ये पांच आदमी को मिला हुआ था खेल रत्न पुरस्कार। खेल रत्न जो है इसे राजीव गांधी खेल रत्न भी बोला जाता है और खेल रत्न भी बोला जाता है। यह खेल जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है जिसे पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पर इसे शुरू किया गया था और इसे भारत सरकार के खेल और युवा मामलों के मंत्री के द्वारा, मंत्रालय के द्वारा इसे दिया जाता है। इसके थ्रू जिसे मिलता उसे 25 लाख रुपया नगद मिलता है। और खेल रत्न की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे के बीच में इसकी शुरुआत हुई थी और सबसे प्रथम खेल रत्न अवार्ड जो मिला हुआ था यह विश्वनाथन आनंद को मिला हुआ था, जो एक चेस के प्लेयर है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों जो एक्स्ट्रा फैक्ट दिया जाता है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, ये सब किसी ना किसी एग्जाम में आया हुआ है, इसलिए इसका आपको बताने का प्रयास करता हूं ताकि आपका रिवीजन हो सके। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन उड़ीसा की एक पारंपरिक पेंटिंग है? उड़ीसा की एक पारंपरिक पेंटिंग कौन सी है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका सही जवाब देना है। चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या होता है। तो ऑप्शन बी, यानी चार का ऑप्शन बी सही है, यानी पट चरित्र, यह उड़ीसा की एक पारंपरिक पेंटिंग है। अब उड़ीसा, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक और गवर्नर है गणेशी लाल। जगन्नाथ मंदिर है उड़ीसा में, पूरी उड़ीसा में घूमने वाली जगह है और झील भी है उड़ीसा में। तो ये उड़ीसा से रिलेटेड कोई चीज़ था। चलिए आगे देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का गवर्नर नहीं था? इनमें से कौन ऐसे व्यक्ति हैं जो आरबीआई के कभी गवर्नर नहीं रह चुके हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी सुनील अरोड़ा जी कभी भी आरबीआई के गवर्नर नहीं रहे हैं और बाकी ये लोग आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, जैसे मनमोहन सिंह जो पूर्व प्रधानमंत्री गवर्नर रह चुके हैं, उर्जित पटेल भी और रघुराम राजन भी रह चुके हैं। लेकिन कौन गवर्नर नहीं थे? तो सुनील अरोड़ा गवर्नर नहीं थे।
आरबीआई यानी reserve bank of India, present time पे इसके गवर्नर है शक्तिकांत दास। आरबीआई जो है यह भारत की सेंट्रल बैंक है, यानी बैंकों से रिलेटेड जो भी पॉलिसी आती है, जो भी नीति है, जो भी रूल रेगुलेशन, ये सब आरबीआई ही तय करता है। आरबीआई का हेडक्वार्टर महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में है। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। दोस्तों ये आरबीआई से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी जो आपकी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर छः, वाणभट्ट द्वारा लिखी गई प्राचीन पुस्तक निम्नलिखित में से कौन सी है? यानी वाणभट्ट ने किस पुस्तक को लिखा हुआ था? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कादम्बरी। कादम्बरी किसके द्वारा लिखा गया था? बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। बाणभट्ट कादम्बरी पुस्तक को लिखे। कादम्बरी संस्कृत भाषा में एक लिखी गई रोमांटिक पुस्तक है जिसके लेखक बाणभट्ट है। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, पारसी नौ वर्ष किस नाम से जाना जाता है? पारसी लोग जो अपना नौ वर्ष मनाया जाता है यानी न्यू ईयर मनाते हैं, उसको किस नाम से जाना जाता है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका सही जवाब बताना है। देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा और इसका सही जवाब हो जाएगा नौ रोज यानी सात, सात का आंसर हो जाएगा बी। पारसी का जो न्यू ईयर होता है उसे नौ रोज बोलते हैं। आप इसको थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो यहाँ पर समझ में आ जाएगा नौ रोज। नौ, नौ का मतलब आप देखते होंगे नया, और रोज का मतलब होता है दिन, यानी नया दिन, यानी साल का जो नया दिन होता है उसको नौरोज के रूप में पारसियों के द्वारा मनाया जाता है। यह अगस्त मास में मनाया जाता है। और ईरान, ईरान में नौरोज को बोला जाता है एदे नौरोज। चलिए आगे देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। पुस्तक वार एंड पीस किसके द्वारा लिखी गई है? ऐसे ही पूछ सकता है कि पुस्तक वार एंड पीस के लेखक कौन है। तो आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आप काफ़ी सोच के इसको बताएं क्योंकि यह काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में यह आ चुका हुआ था और SSC में रिपीट क्वेश्चन को ही ज़्यादा लिया जाता है। तो चलिए क्या होता है इसका आंसर देखते हैं और इसका आंसर है लियो टॉल्स्टॉय। यह ऑप्शन ए हो गया इसका सही जवाब। ये पुस्तक जो है लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा लिखा गया था। लियो टॉल्स्टॉय जो है यह एक रूसी लेखक है। रूसी का मतलब यह रूस के एक लेखक है जो 19वीं सदी यानी अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में इस पुस्तक को उन्होंने लिखा हुआ था। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ, डेबिट कार्ड पर कितने अंक होते हैं? डेबिट कार्ड यानी एटीएम कार्ड जिसे आप मशीन के थ्रू पैसा को विड्रॉ करते हैं, उस पर कितने डिजिट रहते हैं? डेबिट कार्ड का जो नंबर होता है, अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते होंगे तो आपको निश्चित तौर पर याद होगा और नहीं याद होगा तो आज आप जान लेंगे। तो चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या होता है। इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन बी यानी डेबिट कार्ड पर टोटल सोलह डिजिट होते हैं। तो यह सोलह डिजिट में पहला छः डिजिट जो होता है यह बैंक का आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। पहला छः डिजिट होता है बैंक का आइडेंटिफिकेशन नंबर और लास्ट का जो दस डिजिट होता है यह जो कार्ड होल्डर होते हैं यानी जो कस्टमर होते हैं उनका एक यूनिक अकाउंट नंबर होता है जिससे वो अपने पैसा को निकाल लेते हैं।
डेबिट कार्ड, डेबिट कार्ड को हम लोग एटीएम कार्ड के रूप में भी जानते हैं, एटीएम कार्ड भी बोला जाता है। अब एटीएम कार्ड, एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। आगे चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस, लॉर्ड कर्जन निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित है? कौन ऐसा घटना है जो लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया है? और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका सही जवाब बताना है। अच्छे से पढ़ के बताएंगे आपको निश्चित तौर पे ये क्वेश्चन याद होगा। तो चलिए देख लेते हैं कि आपका जवाब जो है वो सही है या नहीं होता है। तो ऑप्शन ए यानी पार्टीशन ऑफ बंगाल, बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन की सबसे बड़ा काम था। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन ने किया हुआ था। एक्चुअल बंगाल का विभाजन ये लॉर्ड कर्जन जो कि ये सांप्रदायिक यानी धर्म के आधार पर बंगाल का विभाजन किया, लेकिन इन्होंने बोला कि बंगाल का जो विभाजन है वो एडमिनिस्ट्रेशन के आधार पर किया जाएगा। बट बंगाल को दो भाग में बांटा गया, एक पूर्वी बंगाल एक पश्चिमी बंगाल। तो पूर्वी बंगाल जो था यह मुस्लिम बहुल क्षेत्र था और पश्चिमी बंगाल हिंदू बहुल क्षेत्र था, इसलिए इसको दो भाग में बांट दिया गया। इसके विरुद्ध भारतीय लोगों ने बंग भंग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन चलाया गया, लगातार आंदोलन होते रहे। लॉर्ड लॉर्ड कर्जन इसके बाद इस भारत के लोगों का जो विरोध था इसको देखकर 1911 में जो लॉर्ड दिल्ली दरबार जो सजा हुआ था उसमें बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, टाइम ट्रायल शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? कौन ऐसा खेल है जिसमें टाइम ट्रायल शब्द का प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका सही जवाब बताना है। देखते हैं सही जवाब क्या है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए साइकिलिंग। साइकिलिंग में टाइम ट्रायल शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे खेल से रिलेटेड आजकल सबको जैसे बहुत सारे क्वेश्चन में आप देखते होंगे, बहुत सारे एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है गूगली किस से रिलेटेड है, तो गूगली क्रिकेट से रिलेटेड। उसी तरह टाइम ट्रायल शब्द किससे रिलेटेड है, यह साइकिलिंग से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष, यह आपको थोड़ा कंफ्यूजन होगा, आपसे दो तरह का क्वेश्चन पूछ सकता है। एक, वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है, और दूसरा पंद्रहवीं, सत्रहवीं, प्रथम। तो आपको ऐसे क्वेश्चन था, आपको याद करना पड़ेगा कि अभी जो लोकसभा चल रहा है ये कौन सा सत्र उसका चल रहा है। तो सत्रहवीं लोकसभा का अध्यक्ष, और देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी ओम बिरला। अभी जो हमारा लोकसभा चल अध्यक्ष हैं यह सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं, यानी ओम बिरला साहब अध्यक्ष हैं। ओम बिरला साहब एक एमपी हैं जो कोटा से हैं, तो यह कोटा के एमपी हैं। एक क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है लोकसभा के अध्यक्ष से, लोकसभा के स्पीकर से। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर, जो उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन में हुए थे। और लोकसभा का जो अध्यक्ष, जो लोकसभा का प्रथम चुनाव होता है, जब लोकसभा की प्रथम बैठक होती है, उसी में लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर को चुना जाता है और प्रोटेम स्पीकर क्या करते हैं, सबको नियुक्त करते हैं और प्रथम बैठक जो होता है सब जब सबको सब सभी को क्या किया जाता है, ओथ ले लेते हैं। उसके बाद लोकसभा का अध्यक्ष उसी में से एक को चुना जाता था। अभी अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला साहब है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूची है? काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी खूबसूरत क्वेश्चन है और काफ़ी आसान भी है। अगर आप थोड़ा सा भी पॉलिटी पढ़े होंगे तो आपको यह क्वेश्चन श्योर ही समझ में आ जाएगा क्या है क्या नहीं। तो चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। जी हाँ, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी बारह नंबर। भारतीय के संविधान में कितनी अनुसूची हैं? बारह। लेकिन मूल संविधान जब संविधान बना था उस समय कितना था? उस समय आठ था और अभी कितना है? बारह, यानी चार नई अनुसूचियां इसमें ऐड हुई। आपसे क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि जैसे नौवीं अनुसूची कब ऐड हुई, दसवीं अनुसूची कब ऐड हुई, ग्यारहवीं अनुसूची कब हुई ऐड हुई और बारहवीं अनुसूची कब हुई। तो नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन जब उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था तो उस समय नौवीं अनुसूची को ऐड किया गया था। दसवीं अनुसूची बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में दसवीं अनुसूची को ऐड किया गया था। ग्यारहवीं अनुसूची को बहत्तरवां संविधान संशोधन 2002 में और बारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवां संविधान संशोधन 2002 में इसको ऐड किया गया था। अनुसूची से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है। अगर आप इसको समझ लिए होंगे तो यह काफ़ी आपके लिए आसान हो गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना था? जनसंख्या घनत्व, नॉट ये जनसंख्या का बात नहीं पूछ रहा है, ये जनसंख्या का डेंसिटी का बात पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं जनसंख्या जनसंख्या की घनत्व क्या है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी तीन सौ बिरासी पर स्क्वायर किलोमीटर। जनसंख्या घनत्व का मतलब क्या होता है? जनसंख्या घनत्व का मतलब होता है कि एक किलोमीटर स्क्वायर में कितने लोग रहते हैं भारत में। तो यह एक एवरेज निकाला जाता है। कैसे? तो भारत की कुल जनसंख्या कितनी है और भारत का एरिया कितना है, तो दोनों को डिवाइड करके इसको निकाला जाता है। तो भारत का कितना है? तो तीन सौ बिरासी किलोमीटर स्क्वायर, यानी एक किलोमीटर स्क्वायर में भारत के तीन सौ बिरासी लोग रहते हैं। तो ये तो था पूरा भारत का। अब आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या घनत्व सबसे कम थी? तो सबसे कम थी अरुणाचल प्रदेश का, इसका कितना था? सत्रह, यानी एक किलोमीटर स्क्वायर में सत्रह लोग रहते हैं। और सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व था बिहार का, बिहार का कितना है? ग्यारह सौ दो किलोमीटर, ग्यारह सौ दो पर स्क्वायर मीटर में, एक किलोमीटर स्क्वायर में ग्यारह सौ दो लोग रहते हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन को खोज किसने की थी? और आपको इसका सही जवाब बताना है। और इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा option A, J J Thomson ने इलेक्ट्रॉन की खोज की हुई थी। आप एक ट्रिक है जिसे आप देख लेंगे तो आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा।
The Gopchand, the Gopchand. इस ट्रिक को अगर आप समझ ले रहे हैं तो यह आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा याद करना। द गोपचंद, तो टी एस से होता है थॉमसन और ई से होता है इलेक्ट्रॉन, जी ओ इससे हो जाएगा गोल्डस्टीन, पी से हो जाएगा प्रोटॉन, सी एच ए इससे हो जाएगा चैडविक और एन से हो जाएगा न्यूट्रॉन। यानी T T H E the, तो टी एस से क्या होगा थॉमसन, ई से इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की खोज थॉमसन यानी जे जे थॉमसन, गोप जी ओ पी, जी ओ से गोल्डस्टीन, पी से प्रोटॉन यानी प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन, सी एच से चैडविक, एन से न्यूट्रॉन यानी न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने किया था। अगर आप इसको याद रख लेंगे तो आपको काफ़ी आसान होगा। और रदरफोर्ड ने क्या किया था, नाभिक का खोज, यानी थॉमसन इलेक्ट्रॉन का, चैडविक न्यूट्रॉन का, रदरफोर्ड नाभिक का और गोल्डस्टीन प्रोटॉन का। अगर ये तरीका आप याद कर लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। चलिए देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से किस मंत्री को UK India relations celebrating women list में सब सौ सबसे प्रभावशाली में नाम दिया गया है? भारत की कौन महिला है जिसको सौ सबसे प्रभावशाली में इनमें इनका नाम आया हुआ है? देखते हैं इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। ऑप्शन बी सही जवाब क्या है, निर्मला सीतारमन। निर्मला सीतारमन जो अभी फाइनेंस मिनिस्टर है, वित्त मंत्री हैं, इन्हीं का नाम इसमें आया हुआ है। ये करंट अफेयर का एक क्वेश्चन था। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित राजवंश में से कौन कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा स्थापित किया गया था? यानी कौन ऐसा राजवंश था जो जिसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्थापित किया हुआ था? और आपका चार ऑप्शन दिया हुआ, इसमें आपको सही जवाब बताना है। देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, स्लेव डायनेस्टी यानी गुलाम वंश। कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की नींव रखी हुई थी। गुलाम, आपको पता होगा कि गुलाम, जिस तरह आपको पता होगा कि एक तराइन का युद्ध हुआ था जो पृथ्वी जो किसमें किसके बीच में हुआ था, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था। तो मोहम्मद गोरी जय जब जीता हुआ था उसके बाद मोहम्मद गोरी इंडिया में आ गया, कहीं कहीं युद्ध करता था। ये लोग लुटेरे थे, लूट के सामान चले जाते थे। लेकिन इन्हीं का जो दास था, इन्हीं का जो गुलाम था मोहम्मद गोरी था, वह मोहम्मद गोरी भारत में आया, वह गुलाम वंश की नींव रख दी गई। गुलाम वंश भारत 1206 से लेकर 1290 तक इन्होंने भारत में शासन किया। गुलाम वंश के जो थी इसकी राजधानी दिल्ली थी। आगे चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत हिंदी को आधिकारिक भाषा घोषित किया गया है? भारतीय अनु मतलब किस अनुच्छेद के तहत हिंदी को आधिकारिक भाषा घोषित किया गया? हिंदी जो हमारा ऑफिशियल लैंग्वेज है, इसको किस अनुच्छेद के तरफ, किस अनुच्छेद में इस बात की जिक्र की गई है? तो चलिए देखते हैं किस अनुच्छेद में की गई है। ऑप्शन बी, अनुच्छेद 343 में हिंदी को ऑफिशियल है, राष्ट्रीय भाषा नहीं, ऑफिशियल लैंग्वेज यानी आधिकारिक भाषा या राजभाषा।
और इसको क्या लिखा गया है? राजभाषा। तो अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 343 के वन में बोला है कि भारत की राजभाषा हिंदी होगी और इसकी लिपि क्या होगी? इसकी लिपि देवनागरी होगी। हिंदी राजभाषा होगी और इसकी लिपि हो जाएगी देवनागरी। अगर आप नहीं समझे हो तो आपको एक चीज़ हम बतलाते हैं, उस पर आप क्या करेंगे, ध्यान देंगे, आपको क्या होगा, समझ में आ जाएगा कि हिंदी लिपि इसकी राजभाषा की देवनागरी लिपि कहने का मतलब क्या हो रहा है। तो इसके लिपि कहने का मतलब ये हो रहा है, जैसे आपको लिखना है जब, तो आप जब ऐसे भी लिख सकते हैं और आप जब जे ए बी लिख रहे हैं, तो कौन सही है? तो सही ये है कि भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी, तो देवनागरी में इसको लिखा गया है, इसको नहीं, यानी ये सही नहीं है। इसलिए इसको बोला गया है कि 243 के ए में क्या बोला जाता है कि भारत की राजभाषा हिंदी है और इसकी लिपि देवनागरी है। तो चलिए देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 19, सिख धर्म के पांचवें गुरु कौन थे? सिख धर्म के पांचवें गुरु का आपको नाम बताना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका हुआ है। तो चलिए देखते हैं इनका नाम क्या है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव है, यह सिख के पांचवें गुरु थे। सिख के 10 गुरु थे, दसों गुरु का आपका नाम अच्छे से याद रहना चाहिए। अगर नहीं याद है तो मैं एक बार रिविजन करा देता, आप देख लीजिएगा। प्रथम गुरु थे गुरु नानक देव, इन्होंने सिख धर्म की स्थापना हुई। दूसरे गुरु थे गुरु अंगद देव, इन्हें लाहना के नाम से भी जाना जाता है। तीसरे गुरु थे अमरदास, चौथे गुरु हैं रामदास और पांचवें गुरु तो यही हैं गुरु अर्जुन देव। छठे गुरु गुरु हरगोबिंद, सातवें गुरु हर राय, आठवें गुरु हर किशन, नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर और दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह। इसके बाद सिख धर्म में गुरुओं की मतलब यही 10 गुरु रह गए, आखिरी गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह। तो चलिए ये सिख के 10 गुरु थे जो एग्जाम में कभी भी पूछ देता है, जिसे आप एक बार रिवीजन कर लेंगे और इसका सीरियल एक बार याद कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन होता है क्वेश्चन नंबर 20, ब्लेज़ पास्कल के नाम पर निम्नलिखित में से किस मात्रा की एसआई इकाई रखी गई है? पास्कल के नाम पर कौन सी एसआई इकाई है? तो आपके पास यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका देखना है। तो पास्कल, तो दबाव, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा पास्कल। दबाव यानी जो प्रेशर होता है, प्रेशर का एसआई यूनिट होता है पास्कल, और एक पास्कल जो होता है यह एक न्यूटन मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। यानी एक मीटर स्क्वायर में अगर एक न्यूटन का आप फोर्स लगा रहे हैं तो जो प्रेशर बनेगा उसको एक पास्कल कहा जाता है। यानी ब्लेज़ पास्कल के नाम पर दबाव का एसआई यूनिट रखा गया है। तो चलिए देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को।
क्वेश्चन नंबर 21, किसने निम्नलिखित में से किसने अधिकतम समय के लिए भारत का केंद्रीय बजट प्रस्तुत किया हुआ है? जो भारत सरकार का केंद्रीय बजट प्रस्तुत होता उसे सबसे अधिक बार किसने प्रस्तुत किया हुआ है? काफ़ी फेमस क्वेश्चन है और आपको इसका सही जवाब बताना है। तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, मोरारजी देसाई। यह कांग्रेस की जब सरकार थी उस समय ये वित्त मंत्री थे। इन्होंने आज तक 10 बार बजट, जो सर्वाधिक है सबसे अधिक बार इन्होंने बजट पास किया। ये तो 10 बार किए हुए थे, 9 बार किसने किया? तो पी चिदम्बरम जो है इन्होंने 9 बार बजट पास किया था और प्रणब मुखर्जी यह 8 बार बजट पास किए हुए थे। यानी सबसे अधिक बार मोरारजी देसाई 10 बार, दूसरे नंबर पर पी चिदम्बरम 9 बार और तीसरे नंबर पर प्रणब मुखर्जी 8 बार। चलिए देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को। हमारा 22वां क्वेश्चन क्या होता है? अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस सेल या ऑर्गेनल्स में नाभिक के अलावा डीएनए होता है? यानी नाभिक में तो डीएनए होता है और नाभिक के अलावा और कौन से सेल का जो ऑर्गेनल है उसमें डीएनए पाया जाता है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी माइटोकॉन्ड्रिया। यानी नाभिक में भी डीएनए होता है और माइटोकॉन्ड्रिया में भी डीएनए होता है। माइटोकॉन्ड्रिया इसे पावर हाउस, पावर सेल, ऊर्जा घर के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसमें ऊर्जा का उत्पादन होता है सेल के लिए। अगला क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से किस राज्य में मार्स या पिट्टी मिट्टी निम्नलिखित में से किस राज्य में मार्स या पिट्टी मिट्टी मुख्य रूप से नहीं पाई जाती है? आपको उस राज्य का नाम बताना है जिसमें मार्स या पिट्टी मिट्टी जो है मुख्य रूप से नहीं पाई जाती है। और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी मध्य प्रदेश में मार्स या पिट्टी मिट्टी जो है यह मुख्य रूप से नहीं पाई जाती है। कहाँ पर? तो मध्य प्रदेश में। चलिए देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 24, पानी में पाया जाने वाला निम्नलिखित से कौन सा तत्व कैंसर के लिए जिम्मेदार है? पानी में आपको पता होगा बहुत सारे मिनरल पाए जाते हैं, तो बोलता है कि उसमें से कौन ऐसा मिनरल है जिसके कारण कैंसर होता है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए आर्सेनिक। पानी में अगर आर्सेनिक की संख्या ज़्यादा हो गई, आर्सेनिक की मात्रा अगर ज़्यादा हो रही है तो यह कैंसर का कारण होता है। यह कैंसर ही नहीं, कैंसर के कारण का के कारण किडनी फेल भी हो सकता है, इससे हृदय संबंधी बीमारी होती है, फेफड़ा का बीमारी, यानी बहुत सारे बीमारी को यह जन्म देता है। कौन? आर्सेनिक। और पानी में आर्सेनिक की मात्रा ज़्यादा हुई थी यह बीमारी को जन्म देता है, सबसे बड़ा तो कैंसर को ही देता है। चलिए बात अगला देखते हैं और जो आज का आखिरी क्वेश्चन भी होगा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटॉन की गंभीर कमी के कारण होता है? शरीर में अगर प्रोटॉन की कमी हो रही है तो कौन सा रोग होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको इसका सही जवाब बताना है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, क्वाशियोरकर या प्रोटीन की कमी के कारण होता है। जो बच्चे में बीमारी होती है या प्रोटीन की कमी हो। प्रोटीन एक बॉडी बिल्डिंग फूड है, यानी ऊर्जा का मस, मसन का निर्माण करने के लिए, शरीर में नए ऊर्जा के सेल्स के निर्माण करने के लिए प्रोटीन की काफ़ी आवश्यकता होती है। जो उनका शरीर ग्रोथ होता है उनमें प्रोटीन की मात्रा अगर अच्छा हो तो अच्छा से उनका शरीर ग्रोथ होगा। प्रोटीन के काफ़ी सोर्स हैं, इसमें से कुछ अच्छे सोर्स है दाल, अंडा, मांस, सोयाबीन, मटर। यह प्रोटीन का हाई सोर्स है, इससे प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होती है। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आप वीडियो को चाहें तो आप प्रैक्टिस आउट के तौर पर भी कर सकते हैं, इसका आंसर दिया हुआ और आपको इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें और वहां से पीडीएफ को डाउनलोड करके आप अपना प्रैक्टिस कर लें। अगर आप Mts का एग्जाम दे रहे हैं, SSC का एग्जाम दे रहे हैं या कोई भी जीके का एग्जाम दे रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए होंगे तो आप चैनल को निश्चित तौर पर सब्सक्राइब करेंगे, यह चैनल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। चैनल से आपको निश्चित तौर पे ही मदद मिलेगी। आप हमारे टेलीग्राम को या फेसबुक ग्रुप को भी लाइक कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको अपडेट मिलता रहेगा। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए, अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।